हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, पेज नंबर 88 से 93 तक, विज्ञान कक्षा आठ। ठीक है, तो हम इसमें विज्ञान का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले अपन क्या देखेंगे, अवधारणा का संक्षिप्त परिचय, तभी आपको क्वेश्चंस और उनके आंसर अच्छे से समझ में आएंगे। तो अपन पढ़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। वास्तव में विद्युत धारा का उपयोग चुंबक के निर्माण में किया जाता है। लोहे के किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लपेटी विद्युत धारावाही कुंडली को विद्युत चुंबक कहते हैं। विद्युत चुंबक बहुत सी युक्तियों से उपयोग किए जाते हैं, जैसे कि
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको photo खींचना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको मिलेगा video solution. Class six to twelfth, IIT, JEE, NEET और CBSE बोर्ड और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 पर अपना सवाल whatsapp कीजिए और अपने सभी Doubt को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
यहाँ पर देखिए विद्युत घंटी बनी हुई है, है और ये विद्युत चुम्बक है। इसके बाद आगे चलेंगे अपन। चित्र में दर्शाए अनुसार विद्युत घंटी के विद्युत परिपथ में लोहे के टुकड़े पर तांबे के तार की कुंडली होती है। विद्युत चुंबक के निकट लोहे की पत्ती लगी होती है जिसके एक सिरे पर हथौड़ा जुड़ा होता है। की पत्ती के समीप संपर्क में पेंच, जब लोहे की पत्ती इस पेंच के संपर्क में आती है तो परिपथ बन जाता है। कुंडली से विद्युत प्रभावित होती है जिससे वह विद्युत चुंबक बन जाती है। तब लोहे की पत्ती अपनी ओर खींचती है। इस प्रक्रिया से पत्ती जुड़ा हथौड़ा घंटी से टकराता है और उत्पन्न ध्वनि उत्पन्न होती है। परंतु विद्युत चुंबक लोहे की पत्ती को अपनी ओर खींचता है तो यह परिपथ को भी देता है। इससे विद्युत, इससे कुंडली से विद्युत धारा का प्रभाव समाप्त हो जाता है। अगर आप इस का विस्तृत अध्ययन देखना चाहते हैं तो आपको विषय वस्तु का विज्ञान कक्षा सात के अध्याय चार को पढ़ना होगा, तो आप विस्तृत अध्ययन देख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए आगे, जब अब ये कुंडली विद्युत चुम्बक नहीं होती, यह लोहे की पत्ती को भी अपनी ओर नहीं खींचती। लोहे की पत्ती अपनी मूल स्थिति में आकर पुनः संपर्क पेन से स्पर्श करती है। इससे परिपथ फिर से पूरा हो जाता है। कुंडली से पुनः विद्युत धारा प्रभावित होती है तथा हथौड़ा पुनः घंटी से टक्कर मारता है। यह प्रक्रिया अति शीघ्रता से दोहराई जाती है। हर बार परिपथ पूरा होने पर हथौड़ा घंटी से टकराता है और इस प्रकार घंटी बजती है। ठीक है, आगे देखेंगे अपन अभ्यास हेतु जो वर्कशीट है उसका सॉल्यूशन देखेंगे अपन। <clears throat> अपना क्वेश्चन है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव किसे कहते हैं? तो अपना उत्तर है, जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह चुंबक की तरह व्यवहार करती है, इसे ही विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अपना, विद्युत चुंबक किसे कहते हैं? लोहे की किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लिपटी हुई विद्युत धारावाही कुंडली को विद्युत चुंबक कहते हैं। ठीक है, सो एक मिनट रुकना आप लोग, कहते हैं। आगे देखेंगे अपन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, विद्युत घंटी विद्युत धारा के किस प्रभाव को दर्शाती है? तो उत्तर है अपना, विद्युत घंटी विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को दर्शाती है। विद्युत घंटी और उसके परिपथ को चित्र द्वारा दर्शाइए। तो देखिए ये विद्युत घंटी है जो ऊपर दी गई है, आपको यहाँ पर चित्र बना लेना है, और चाहे तो वहाँ पर का काट कर भी चिपका सकते हैं, कहीं और से मिल जाए तो। ठीक है, अपनी बुक को नहीं काटना है। अगला देखेंगे अपन, क्या आप बता सकते हैं कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग कहाँ कहाँ हो सकता है? आपका उत्तर है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग विद्युत घंटी में, विद्युत चुंबक में, विद्युत मोटर में, विद्युत पंखों में और भी बहुत जगह होता है, तो आप वो भी लिख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए प्रोजेक्ट कार्य। अपना प्रोजेक्ट कार्य है, विद्युत परिपथ बनाने के लिए दिए गए आवश्यक विद्युत अवयवों की सहायता से एक विद्युत परिपथ बनाइए तथा यह पता लगाइए कि विद्युत <coughs> बल्ब स्विच किस स्थिति में दीप्त होगा। ठीक है, तो देखिए मैंने यहाँ पर छोटा सा विद्युत आवेश बनाया हुआ है ऐसा, आप चाहें तो ये बना सकते हैं। ठीक है, देखिए एक कुंजी हो गई, तो अपन यहाँ पे एक कुंजी लिख देंगे, कुंजी। ये बैटरी है तो बैटरी भी लिख सकते हैं, बैटरी। ये बल्ब है तो अपन बल्ब लिख देंगे। ठीक है, और ये अपनी धारा बह रही है ऐसी, तो ये अपनी कुंजी कंप्लीट हो गई। ठीक है, आगे चलेंगे अपने स्वाकलन। स्वाकलन हेतु निम्न प्रश्नों के आगे सत्य अथवा असत्य अंकित कीजिए। क्वेश्चन है, विद्युत चुम्बक चुंबकीय प्रभाव को आकर्षित नहीं करता है, आकर्षित नहीं करता है, सत्य। विद्युत घंटी में विद्युत चुम्बक होता है, ये भी सत्य। विद्युत चुम्बक का उपयोग कचरे के ढेर से प्लास्टिक को अलग करने में किया जाता है, ये असत्य है। अगर कचरे के ढेर में लोहा है तो उसे अलग कर सकते हैं, ना कि प्लास्टिक को। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अपना, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अपना है विद्युत धारा को, विद्युत धारा का उपयोग चुम्बक के निर्माण में किया जाता है। विद्युत घंटी के विद्युत परिपथ में लोहे के टुकड़े पर तांबे के तार पर की कुंडली लपेटी जाती है। आगे के आंसर देखेंगे अपन, विद्युत चुम्बक का उपयोग कहाँ कहाँ होता है, कोई दो नाम लिखिए। तो विद्युत चुम्बक का उपयोग लाउड स्पीकर में, बिजली के मोटरों में और भी बहुत जगह है। तो दो पूछा है तो अपन ने दो रख लिए। इसी वीडियो में देखिए हम विद्युत धारा के ऊष्मीय एवं चुंबकीय प्रभाव भी देखेंगे। तो अवधारणा का संक्षिप्त परिचय है। विद्युत धारा के ऊष्मीय तापीय प्रभाव। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह तप्त हो जाता है, इसे विद्युत धारा का ऊष्मीय तापीय प्रभाव कहते हैं। नंबर एक, खाना पकाने में उपयोग आने वाला कोई विद्युत तापक हीटर। तो देखिए हीटर का चित्र दिया गया है यहाँ पर। ये विद्युत इस्त्री का तापन अवयव, ये जो प्रेस में कॉइल लगती है उसका अवयव दिया गया है। ठीक है, इसके बाद अपने कमरों को गर्म करने अथवा खाना पकाने में उपयोग होने वाले विद्युत तापक देखे होंगे। इन सभी में तारों की एक कुंडली होती है। तार की इस कुंडली को विद्युत तापन अवयव कहते हैं। जब इन साधितों को विद्युत में, में संयोजित करते हैं तो स्विच को ऑन की स्थिति में लाते हैं तो इसके अवयव रक्त तप्त होकर ऊष्मा देने लगते हैं। धारा की चुंबकीय प्रभाव। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करता है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। अगला है, चित्र में दिए गए अनुसार लोहे की लगभग 6 से 10 सेमी लंबी एक कील का लगभग 75 सेंटीमीटर लंबा विद्युत रोधी लचीला तार लीजिए। इस तार को कुंडली के किस रूप में कील पर कसकर लपेटिए और इसका विस्तृत अध्ययन पढ़ना है तो आपको कक्षा सात के अध्याय चौदह को पढ़ना होगा। ठीक है, आगे देखेंगे तार को स्वतंत्र सिरों को स्विच किसी स्विच से होते हुए चित्र चौदह उन्नीस के दर्शाए अनुसार एक विद्युत सेल से संयोजित कीजिए।
पिन इस कील से सिरों पर अथवा इसके निकट लाइए, अपने स्विच ऑन कीजिए, कील पिन चिपक जाएगा। स्विच ऑफ करने पर पिन गिर जाएगा। उपरोक्त क्रियाकलाप से विद्युत प्रभावित पर कुंडली चुंबक की भांति व्यवहार करती है। तो ये अपन ने देखा। इसके बाद अपन देखेंगे वर्कशीट। तो अपना क्वेश्चन है, विद्युत धारा के किन्हीं दो प्रभावों के नाम लिखिए। तो ऊष्मीय या तापीय प्रभाव या चुंबकीय प्रभाव। तो ये अपने दो प्रभाव हो गए हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, विद्युत स्त्री विद्युत धारा के किस प्रभाव का उदाहरण है? तो विद्युत स्त्री विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव का उदाहरण है। विद्युत चुंबक को चित्र द्वारा समझाइए। तो अपन ने अभी एक चित्र देखा था ऊपर, वही चित्र आप यहाँ पर बना देंगे, ठीक है। तो आप ये चित्र यहाँ पर बना देंगे तो आपकी विद्युत चुंबक हो जाएगी, ठीक है ना। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे अपन, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव किसे कहते हैं? जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो चुंबक की भांति व्यवहार करती है, इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। इसी में देखिए वर्कशीट टू भी दी गई है, तो अपन वर्कशीट टू का आंसर भी देखेंगे। तो क्वेश्चन है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उदाहरण फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम एवं फ्लेमिंग का बाएँ हाथ का नियम, ठीक है ना। तो किस अगला क्वेश्चन है अपना, किसी ऐसे विद्युत संधारित्र का नाम बताइए जिसमें विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का उपयोग हो। मोटर का स्विच। क्वेश्चन है अपना, निम्नलिखित वस्तुओं में से किन वस्तुओं की विद्युत चुंबक के माध्यम से पृथक कर लेंगे? तो देखिए आपको सूची बनानी है, तो यहाँ पर लोहे की कील है, प्लास्टिक की बोतल है, रबड़ की गुड़िया, लोहे की पत्ती, कांच का गिलास है, ताला चाबी। तो अपन किन किन को अलग कर सकते हैं? अपन लोहे की कील को अलग कर सकते हैं, लोहे की पत्ती को और ताला चाबी, इनको अलग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, कमरे को गर्म करने अथवा खाना पकाने में उपयोग आने वाले हीटर का रक्त तप्त क्यों हो जाता है? तो हीटर के तार में विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह तप्त हो जाता है, ठीक है, वो अवयव लगा होता है उसके कारण वो रक्त तप्त हो जाता है। अगला है अपना प्रोजेक्ट कार्य। यहाँ पर देखिए, दैनिक जीवन में विद्युत धारा की ऊष्मीय तापीय प्रभाव के कोई पांच उदाहरण लिखिए। तो आपको यहाँ पर कोई पांच उदाहरण लिखना है, जैसे कि नंबर एक हीटर, नंबर दो प्रेस, नंबर तीन पानी गर्म करने की रॉड, नंबर चार विद्युत पंखा, नंबर पाँच विद्युत मोटर। तो यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए गए हैं, आप लिख लेना। अगला है आपका, आपके आसपास अथवा घर में उपस्थित सामनों के सामनों से विद्युत चुंबक बनाने का प्रयास कीजिए। तो इस क्वेश्चन को करने का आपको कोई ज़रूरत नहीं है, अगर हो सकता है तो आपको क्लास में समझा दिया जाएगा, ठीक है ना। स्व आकलन, स्व आकलन का मतलब तो आप जानते हैं कि आप स्वयं के द्वारा यहाँ पर अपने आंसर भर सकते हैं।
अपना क्वेश्चन है, लोहे के किसी टुकड़े पर विद्युत रोधी तार से लपेटी धारावाही कुंडली को विद्युत चुम्बक कुंडली कहते हैं। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह चुंबक की भांति व्यवहार करती है, तो इसे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। जब किसी विद्युत हीटर में स्विच को ऑन करते हैं तो इसका अवयव जो मैंने बताया था ऊपर, रक्त तत्व लाल हो जाता है। अगला है, विद्युत चुंबक पदार्थों को आकर्षित नहीं करता, असत्य। विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव को समझाइए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है अपन ने, जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रभावित होती है तो वह तप्त हो जाती है, इसे विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने 88 से 98 तक कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।